नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। घर में पैसा नहीं टिकता तो बस थोड़ा सा धनिया, फिर देखें घर में कैसे बरसेगा धन। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे धनिया को लेकर किए जाने वाले उपाय। धनिया न सिर्फ हमारे खाने का स्वाद बढ़ाता है, बल्कि ये आपके किस्मत को बदल सकता है। खड़ा धनिया धन को आकर्षित करने वाला माना जाता है। इसके उपाय धन प्राप्ति में बहुत ही कारगर होते हैं। घर में सुख समृद्धि, खुशहाली और संपन्नता लाने हेतु धनिया बहुत ही मददगार साबित होता है। दोस्तों, जब हमारी ज़िंदगी लय में होती है तो हमारे सब कार्य सहज संयोग रूप से बनते जाते हैं। एक छोटा सा काम भी चुटकियों में बन जाता है। एक होता है योग और दूसरा होता है संयोग। अगर किसी भी कुंडली में धन बनने के यानी कि धनवान बनने के, करोड़पति बनने के योग हैं तो वो अपने आप ही धनवान बनेगा। लेकिन अगर ऐसा योग नहीं है तो धन के संयोगों पर निर्भर रहना पड़ेगा। उपाय टोटके हमारे जीवन के यही काम करते हैं। जीवन में आई कठिनाइयों से मार्ग निकालने में, सफलता लाने में सहायक होते हैं। अगर आप धन को लेकर चिंतित हैं, पर्याप्त धन नहीं कमा जा कमा पा रहे हैं, तो किसी शुक्ल पक्ष के मंगलवार या गुरुवार के दिन ये उपाय करें। किसी मिट्टी के बर्तन में थोड़ा सा सूखा धनिया लें, उसमें एक रुपये के इक्कीस सिक्के डालें, थोड़ी सी मिट्टी और थोड़ा सा पानी डालकर मिक्स कर दें। इसके बाद उस बर्तन को घर के उत्तर दिशा में रख दें। जब धनिया उगकर निकल आए तो उसमें से कुछ हरा धनिया किसी गाय को खिला दें, बाकी धनिया को घर में इस्तेमाल करें। सिक्के को निकालकर कुछ सिक्के लाल वस्त्र में रखें और पोटली बनाकर घर की तिजोरी में रख दें। कुछ सिक्कों को पोटली बनाकर अपने कार्यस्थल पर लटका दें। धन को आकर्षित करने वाला बहुत ही कारगर उपाय है ये। इस उपाय को करने से आपका घर हमेशा धन धान्य से भरा रहेगा, निरंतर धन का आगमन होता रहेगा, व्यापार व्यवसाय से अच्छी आमदनी होती रहेगी, आर्थिक स्थिति उत्तम हो जाएगी। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। यदि पहली बार आए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा। दोस्तों, धनतेरस में शुभ अवसर पर धनिया खरीदने की परंपरा रही है। इस दिन मां लक्ष्मी जी को धनिया अर्पित किया जाता है। फिर धनिया पीसकर उसमें गुड़ मिलाकर नैवेद्य तैयार किया जाता है।
ऐसा करना बहुत ही लाभदायी होता है। धनिया को संपन्नता का प्रतीक माना जाता है, इसीलिए धनतेरस को थोड़ा सा धनिया ज़रूर खरीदें। धन प्राप्ति के लिए और भी एक उपाय कर सकते हैं। किसी गुरु पुष्य किसी गुरु पुष्य योग के दिन सुबह गणेश जी का विधिवत पूजन करें। उनके सामने आसन बिछाकर संकट नाशन गणेश स्तोत्र के ग्यारह पाठ करें। फिर हरे वस्त्र की छोटी पोटली में दस ग्राम साबुत धनिया, सात मूंग के दाने, एक पंचमुखी रुद्राक्ष, एक चांदी का रुपया और दो सुपारी और दो हल्दी की गांठें रखें और इसे गणेश जी के चरणों में रख दें। गणेश जी को शुद्ध घी के मोदक का भोग लगाएँ। गणेश जी से धन प्राप्ति के लिए प्रार्थना करें। फिर इस पोटली को घर की तिजोरी में रख दें। एक साल पूरा होने पर फिर इसे दोहराएँ और पोटली को बदल दें। आपकी आर्थिक परेशानी कभी नहीं सताएगी। अगर आपसे किसी ने पैसे उधार लिए हैं और वो उसे वापस नहीं कर रहा, यानी कहीं पैसे फंस गए हैं तो किसी शुक्रवार के दिन एक कागज़ पर साबुत धनिया रखकर उसकी पुड़िया बना लें। उस पुड़िया पर पैसे लेने वाले एक यानी कि व्यक्ति का नाम लिखें और उसे जला दें किसी एकांत जगह पर। ये उपाय करें ताकि आपको उपाय करते वक्त कोई देखे ना, कोई रोके ना, कोई टोके ना, जल्द ही आपको आपका धन वापस मिल जाएगा। आपके घर में क्लेश, कलह, वाद विवाद होते रहते हैं, घर में सुख शांति नहीं है तो अपने घर के पूर्व दिशा में थोड़ा सा धनिया रखें। ऐसा करने से आपके घर में सुख शांति आएगी, परिवार के सदस्यों में सामंजस्य बढ़ेगा, सुखमय जीवन की प्राप्ति होगी। अगर आपकी आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया वाली स्थिति हो रही है, हो रखी है, धन अधिक खर्च होता है, आर्थिक रुपए से त्रस्त हैं, तो आप बुधवार के दिन अपने हाथों से गाय को हरा धनिया खिलाएँ। इससे आपके खर्चों पर नियंत्रण आएगा, धन बचने लगेगा, आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। अगर आप बुरी तरह से कर्ज में फंस गए हैं, अथक प्रयासों के बाद भी आप कर्ज नहीं चुका पा रहे हैं, तो रात को सोते समय सूखी धनिया अपने सिरहाने के पास रखकर सो जाएँ। सुबह उस धनिया को किसी बहते हुए जल में प्रवाह कर दें। जल्द ही कर्ज का बोझ आपके सर से उतरता नजर आएगा। दाम्पत्य जीवन अगर परेशानी है, पति पत्नी की बात पति पत्नी के बीच दूरियाँ बढ़ जाती हैं या लड़ाई झगड़े अक्सर रहते हैं, तो क्या करें? आप किसी भी बुधवार के दिन गणेश जी को आप गुड़ और धनिया का, सूखी धनिया और गुड़ का भोग लगाएँ। बाद में इसे पति पत्नी प्रसाद के रूप में ग्रहण कर लें तो पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है, जीवन में सुख शांति हमेशा बनी रहती है। दोस्तों, धनिया न सिर्फ हमारे धन को बेहतरीन बनाती है, हमारे व्यापार को भी बढ़ाती है, बल्कि नौकरी में भी हमें प्रमोशन और उपलब्धियाँ प्राप्त कराती है, जीवन में मान सम्मान दिलाती है, अनेक कार्यों में हमें सफलता दिलाती है। धनिया हमारे खाने के स्वाद के अलावा हमारे सुख समृद्धि में अहम हिस्सा होती है और ये इससे क्या होता है कि माता लक्ष्मी जी बेहद प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं।
धनिया माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है। अगर शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी को आप एक पोटली में आप लाल कपड़े में धनिया बांधकर उनके चरणों के पास रख दें और इसे धन के खजाने पर रख दें तो धन आपके घर में बरसेगा। जी हाँ दोस्तों, धन आपके घर में बरसेगा, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। चारों दिशाओं से धन आने शुरू हो जाएंगे और आपको यूँ लगेगा, आपको यूँ लगेगा जैसे धन की बरसात हो रही है। धन की कमी से जो जूझ रहे हैं वो कमी दूर हो जाएगी। सुख समृद्धि हमेशा घर में बनी रहेगी। दोस्तों, किसी भी दिन, वैसे तो आप किसी भी दिन आप धनिया का उपाय कर सकते हैं, लेकिन खासकर आप बुधवार के दिन गणेश जी के पास आप हर बुधवार को थोड़ा थोड़ा धनिया जरूर छिड़कें और इनमें से 21 दाने साबुत धनिया उठाकर आप अपने पर्स में या फिर जेब में रखकर आप कहीं पर किसी काम पर जाएं, वो काम आपका हंड्रेड परसेंट बनेगा और वो काम आपका अधूरा नहीं रहेगा। कार्य में सफलता मिलने शुरू हो जाएगी, लाभ मिलने शुरू हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आप एक पीले कपड़े में आप किसी भी दिन बुधवार या शुक्रवार के दिन अगर आप एक पीले कपड़े में थोड़े से धनिया पोटली बनाकर आप माँ लक्ष्मी और गणेश जी के आप चरणों के पास रख दें और फिर इसे आप अपने मुख्य दरवाजे के पास लटका दें। दोस्तों, किसी की निगेटिविटी नज़र नहीं लगेगी और अगर किसी की निगेटिविटी नज़र है तो वापस चली जाएगी। घर में सुख शांति बनी रहेगी, धन की बाढ़ सी आ जाएगी। घर में हमेशा पॉजिटिव एनर्जी बनी, पॉजिटिव पॉजिटिव एनर्जी बनी रहेगी और हमेशा धन धन से भरे रहेंगे, कभी भी धन की कमी महसूस नहीं होगी। दोस्तों, धनिया की ये उपाय आपको ज़रूर धनवान बना सकते हैं। धन घर से जो जुड़े हैं समस्याएं धन को लेकर, वो समस्याएं दूर हो जाएंगी। मां लक्ष्मी और भगवान गणेश जी की कृपा बरसेगी, साथ ही सुख समृद्धि हमेशा बनी रहेगी। धन को लेकर चिंतित है तो धन को लेकर चिंताएं दूर हो जाएंगी। अगर आपका व्यापार नहीं चलता तो व्यापार स्थल पर आप थोड़ी सी धनिया जरूर छिड़क दें बुधवार के दिन या शुक्रवार के दिन, तो ज़रूर आपका व्यापार तेजी से चलने लगेगा और दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा और कमेंट में लिखेगा जय माँ लक्ष्मी।